जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका चीर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के दोस्तों, जो आपके लिए लाभकारी साबित होंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, हम आज बात कर रहे हैं अखरोट की। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अखरोट एक बहुत ही अच्छी औषधि के रूप में जाना जाता है। खास करके यह पुरुषों में स्पर्म काउंट को बढ़ाता है, यानी कि शुक्राणुओं की संख्या को बढ़ाने का काम करता है दोस्तों। अतः नामर्दी पूरी तरह से ख़त्म कर देता है और सेक्सुअल पावर को बढ़ाने का रामबाण इलाज है। तो आइए कुछ ऐसे ही मिश्रण के बारे में आज हम जानते हैं जो आपकी आम जीवन के आम तौर पर आप देखते हैं दोस्तों कि हमारे जीवन में बहुत सारे लोगों को ये समस्या होती है कि उनका या तो स्पर्म स्वतः गिर जाता है या फिर बन नहीं पाता है पूर्ण मात्रा में, जिसकी वजह से परेशान रहते हैं वो। इन्हीं समस्याओं के निजात के लिए हमने कुछ औषधियों के बारे में देखा, पढ़ा, जाना, फिर हम आपको बता रहे हैं दोस्तों। अखरोट, बादाम एवं मुनक्का का मिश्रित सेवन करें, मिश्रित या कहें नियमित सेवन करें दोस्तों। किसका कितना सेवन करना है ये हम आपको बता रहे हैं, या फिर मूंग की दाल भी उसमें सम्मिलित कर सकते हैं। दोस्तों, मूंग की दाल को रात में भिगो कर रख दें, उसको सुबह पानी से निकाल दें, उसके बाद उसको किसी गीले कपड़े में बांध के रख दें। पाँच से छः घंटे के बाद मूंग की दाल अंकुरित हो जाएगी। अब इसका सेवन करने से आपको लाभ मिलेगा। इसका सेवन आप रोज़ बादाम और दूध पीने के कुछ देर बाद करें। इसके साथ साथ आप मुनक्का का भी सेवन करें, यानी कि छः से आठ मुनक्के हर रोज़ खाएं। वैसे ही चार से पाँच अखरोट हर रोज़ खाएं। बादाम पाँच से छः, पाँच या छः भिगो कर खाएं दोस्तों। इससे क्या होगा कि आपका शरीर पुष्ट रहेगा दोस्तों, और अगर आप हिष्ट पुष्ट रहेंगे तो आपको किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी, चाहे वो सेक्सुअल समस्या हो या मेंटल, यानी कि किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी दोस्तों। क्योंकि जब हम healthy कोई भी खाना लेंगे तो हमारा शरीर जो है वो ताकतवर रहेगा, और हमारा शरीर जब ताकतवर रहेगा, इसमें पूरी एनर्जी रहेगी दोस्तों, तो हर बीमारी से आसानी से बचा जा सकता है। और जब आप स्वस्थ रहेंगे तो ज़िंदगी के हर काम आप बहुत ही तन्मयता और एकाग्रता के साथ सक्षम होंगे दोस्तों। तो आज आपने देखा दोस्तों कि किस प्रकार से मुनक्का, बादाम, अखरोट एवं अंकुरित मूंग की दाल के सेवन से आप अपने आप को हिष्ट पुष्ट बना सकते हैं दोस्तों। और अपने अंदर अगर शुक्राणुओं की कमी है तो उनकी संख्या को बढ़ा सकते हैं। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद।